नमस्कार, DV News में आपका स्वागत है। Madhya Pradesh के Harda जिले में पटाखा फैक्ट्री में हुए विस्फोट ने सबको दहला दिया है। इस घटना में अभी तक ग्यारह लोगों की मौत हो चुकी है और दो सौ से अधिक लोग घायल हैं, लेकिन यह सूबे में पहली बार नहीं है। बता दें, हर साल ऐसी ही अवैध पटाखा फैक्ट्रियों में कई लोगों की जान चली जाती है। इसमें Gwalior-Chambal अंचल सबसे आगे है। बता दें कि Gwalior-Chambal अंचल में हर साल अवैध पटाखा फैक्ट्री में विस्फोट होता है, जिसमें चार सालों से एक दर्जन से ज्यादा लोग जान गंवा चुके हैं। लेकिन इसके बावजूद प्रशासन सिर्फ उसी समय कार्यवाहियों का आश्वासन देकर फिर किसी नई घटना का इंतजार करता है। तो चलिए जानते हैं कि Gwalior-Chambal अंचल आज भी क्यों बारूद के ढेर पर है और यहाँ अलग-अलग जिलों में बारूद के विस्फोट से कितने लोगों की मौत हो चुकी है। Gwalior-Chambal अंचल में हर साल किसी न किसी जिले में अवैध पटाखा फैक्ट्री में विस्फोट होता है, जिसमें कई लोगों की जान जाती है और कई लोग गंभीर रूप से घायल होते हैं। इसका सबसे बड़ा कारण यह है कि यहाँ सबसे अधिक अवैध पटाखा फैक्ट्री संचालित है। इसके जरिए लोग शादी समारोह या दीपावली के त्योहार पर पटाखा तैयार कर बड़ी मात्रा में सप्लाई करते हैं। यहाँ पर अधिकतर घरों में ही बारूद से अवैध पटाखे तैयार किए जाते हैं। इनके पास पटाखा निर्माण का कोई लाइसेंस नहीं होता है। यह अवैध रूप से और साठगांठ के जरिए अवैध रूप से पटाखा तैयार करते हैं। सबसे खास बात यह है कि अंचल में संचालित हो रही इन अवैध पटाखा फैक्ट्रियों की जांच के नाम पर खाना पूर्ति होती है और प्रशासन भी तब जागता है जब कोई बड़ा हादसा हो जाता है।